कि निर्माताओं सिच्चक भरती लिखित परिच्छा के जी एस जी के विवीत सम्चमाई की रजिनिंग आदिके महत्तपूर्ण स्रीज में आप शरी का पुने श्वागत हैं अगर आप सरकारी सिच्चक बनने के लिए मेहनत कर रहा हैं पढ़ रहा हैं इस वीडियो के अंतक बने रहेगा अगर आपने यहां तक वीडियो को पढ़ लिया है देख लिया है तो आगे भी बने रहेगा यह वीडियो हो सकता थोड़ा सा बढ़ा हो लेकिन आपकी सलिक्षन से बढ़ कर नहीं होगा यहाँ पे हम सभी संभावित परिच्छा में पूछ जा सकते हैं लेकि परिच्छा में जरूर पूछ जाएंगे यहां पर जी प्रश्णों की संख्या होगी वह पचास होगी लेकिन उस पचास के साथ साथ कुछ चीज़े ऐसी है जैसे उनमें एक बिकल्प के प्रश्ण की चार बिकल्प को हल करेंगे उनमें भी ब्याक्ष्या करेंगे तो एक बार में कम से कम आपके 300 सवाल तयार हमें तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेस आपके साथ क्योंकि अब की बार एक सिट हमार पहला परस्ट आप सभी की सामने डिस्प्लेइप दिख रहा है ने भी खित मुस्लिम साजकों का शही कालन उक्रम नीचे देगे कूट में चुन कि और प्रणारि ऐक सिट हमार जल्दिन ने पहां सबी साथी टans만 कर के जितने लोग वीडो को देख रहे हैं चाहां भी लोग सब्सक् amazingly सब्सक्राइप जल्दननी जवाब दीजेगा सब्सक्राइप चलिक यह पहला हbstश्व है और आपके सामने चल्व Lazini में ही दिक्कत आ गया और में उमीद करता हो अभी तो रेस साब की शुरू होगी है बताइए लिली फटाफट कमेंट करें जित्ते भी लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो छभी साति फटाफट कमेंट करिएगा चले यहाँ पर ध्यान देते हैं हम सभी लोग यहाँ पर आपके सामने जो प्रश्न ynमें वुय यह कहरा है कि यहाँ पर कर्यायं सबसे पहले अमहज साफाबदाली का देखें तो जो अमहज साफ़दाली है जnoc के ध्यात दियेग अमहज साफदाली यह पानीपत के थिति लड़ाई में आया था यहां पर इस प्रश्ण का जो उत्तर होगा सबसे पहले कानुकरम अगर जहांगीर का सासनकाल देखा जाए तेहां पर यह 1605 से लेकर यह 1749 तक था उसके बाद अमहत साब डाली यह पानीपत के तिति लड़ाई में था जबकि बहादूर सा दूती इसे हम एक नाम से और जानते हैं जफर के नाम से यह इसका कारेकाल 1837 से लेकर संताओं तक इस आधार पर जितने भी साथ इस वीडियो को देख रहे हैं चाहे से फेस्बुक पर चाहे यूटूब पर जल्दी से कमेंट करके बताएं कि आपके अनुसार इस दियेगे प्रश्ण का सही बिकल्प क्या होगा प्रश्ण का उत्तर श्री बताया है उन सबके जबाब पूरी तरसे शही हैं बढ़ते एक और अगरे प्रश्ण की तरफ अगला प्रश्ण भी आपका इतिहास से है और आपके स्थामने है यहाँ पर चित्रकला की मुगल सैली का प्रारम किस ने किया था अग्बर हुमायू जहांगीर साजहां जितने भी साधी वीडियो को लाइप देख रहा है चाहिसे फेस्बुक पर चाहिए यूटूब पर आप सभी से मेरा यह बिनमर निवेदन है कि वीडियो को लाइक का बटन दबाने के बाद अपने सभी साती मित्रों को शेयर कर दीजेगा व्यूकि सफलता असफलता के बीज एक प्रश्ण का भी अंतर होता है जो एक बड़ी खाई बना देता है तो हो सकता है आपके वीडि इसे पूर्व का राफिल बताईए पूर्व का राफिल किस चित्रकार को कहा जाता है जी हां पूर्व का राफिल ये कहा जाता है बिहजाद को किसे बिहजाद को ये चित्रकार का नाम था उसे पूर्व का राफिल कहते हैं कासिस कौन था कासिस मीर सायद था आगे बढ़ते हैं एक प्रश्ण मेरा आप सभी से है कि मुगल काल में चित्रकला का स्वाणिम काल किसे माना जाता है अगला सवार किस मुगल बात्सा ने बलबन द्वारा प्रारम किया गया दरबारी रिवाज सिजदा समाप्त कर दिया बहुत इंपोर्टेंट है जिहां किस मुगल बात्सा ने बलबन द्वारा प्रारम किया गया दरबारी रिवाज जो था सिजदा को शमाप्त कर दिया देखिए अगबर जहांगीर शाजहा और अरंग जेब देखिए यहां पर आप लोगों ने को भी पता होगा कि मुगल बात्सा साजहा ने बलबन द्वारा किसने साजहा ने काफी इंपोर्टेंट प्रशन है सभी के लिए श्री वालों के लिए राइटेंस वर है सभी लोग काफी लोग ने इस प्रशन का उत्तर सही कुछ लोगों ने घलत भी बताया है तो यहां पर इस प्रशन का जो शटीक उत्तर है श्री ये किस दसा में लगभग 1636-37 की बात है सिजदा प्रथा का अंदे कर दिया जमीन बोस की प्रथा भी खत्म कर दी जमीन बोस की धान दीजेगा यहीं पर जमीन बोस की प्रथा थी वो भी समाप्त कर दी गई और पगड़ी में बात्सा की तस्वीर पहनने की माना ही कर दी जो पगड़ी में तस्वीर पहनने जाती बात्सा की ये बाते साजहा के धार्मी दिश्टिकोंड के उदाने के रोपे प्रस्तुत की जाती हैं। उसकी जगापर चहार तस्लीम देंकार गोगुंद के आस्थान पर चहाह सिज्दा प्रस्तुतित मतलगे चिलते हैं। अगले पश्निकी तरफ यहां पर क्लास सेलेक्शन के लिए पढ़ती किसी नाम लेने के लिए नहीं ठीक अगला सवाल है हड़ी से निर्मीत आभूसन भारत में मध्य पासाणकाल के संदर में प्राप्त हुए सराय नाहराय से महदाहा से लेखिया से चोपनी मंडो से तो जित प्राइए चिद्रकला सेली का प्रारम हुमायू नहीं किया था नियू हुमायू नहीं रखी थी देखिए इस प्रशने का उत्तर क्या होगा मैं यहां पर अस्पास्टूप से बताना चाहूँगा यहां पर देखिए दोनों प्रशन शहीं है मध्य पासाणकाल में अस्तल जो महदाहा है यह परताबगर के पास उत्तर पदेश में हैं बड़ी मात्रा में हड़ी सिंग से बने वे उपकरण मिलते हैं उसके बाद बूचड़ खाना संकुल शेत्र कभिस्तान निम अच्छेत्र में बटा था तो यहां पर भी मिलते हैं मजदहा सराय नाहर सराय नाहर यहां से भी और दमदमा दमदमा मतलब तीन ऐसे अस्थान है जहां हड़ी के उकरण आबुसर मिलते हैं और तीनों से प्राप्त हुए हैं इसलिए यहां परिशपशन का उत्तर ए भी सही है और बी भी सही है मानि दोनों सही है विकल्प के इसाब ठीक है उत्तर पदेश जी दुरगेश के application पर उपलब्द है यूपी special की सारी classes खतम हो चुके हैं जाकर आप लोग वापी देख लीजेगा अगला है वर्स 1903 में भारत वर्स की जी है ध्यान से देखिएगा आप लो जितने वीडियो को लाइब देख रहे हैं भारत वर्स की पर्थम चीनी मिला स्था प्र्राप्त करें कि देखे यहाँ पर उन्हेश सो तीन में भारत वस्की पर्थम चीनी मिल उत्तर-परदेश के प्रताफपूर में लगी ती और उत्तर-परदेश के प्रतापूर में यह eficient कहां पर है यह दिवरी यहामने नो इसमीन चाहरे तो आपके सीनसोट रख लेज पड़ से, बीज से, तनेशे, मूल से, सभी लोग फटावर कमन करें बताएं, कपास के रेसे कहां से मिलते हैं, एकदम हलुआ प्रस्ण है, एकदम हासान प्रस्ण है, लेकिन जितने लोग लगातार पड़ रहे हैं, उत्ते लोग प्रस्ण का जबाब देलेंगे, मेरे प्यार के रेसे, बीज से प्राप्त होते हैं, जितने साथी लोगों ने उत्तव भी दिया, उनका जवाब सही है, अगले सवाल की तरह बढ़ते हैं, गुलाबी करांती किस से समंधित है, आई यहां पर ध्यान से देखते हैं, हम लोग ध्यान से पढ़ते हैं, ध्यान से समझते हैं कि जो गुलाबी करांटी का संबंध किस्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् लाल क्रांती मांस टमाटर से भी है पीली क्रांती तिलहन से है लेकिन जो गुलाबी क्रांती है इसका संबंध प्याज से है जी हम मेरे प्यारे साथियों इस प्रश्ण का जो सही बिकल्प है वो डी है जितने साथी मत्रों इस प्रश्ण का डी दिया है उन सभी के जबाब कमी नहीं लग रही हो अगर आपको लग रहा मैं बहतर पढ़ा रहा हूं तो प्लीज वीडियो को दस लोगों तक पोचाईए अपने फेस्बुक पे शेयर करिए वाटसेप के गुरूपों में डाल दीजिए अपनी स्टेटस पर जगह दीजिए हां जीएंगे से भी है पी सेन गुप्ता जी सदाश्यूक उनेई 64 ने भारतिक कितनी लगुक रिसी प्रदेशों में बाटा था तो यहां पर देखे दिस प्रशन का उत्तर में ज्यादा समनी लोगा 60 आई मैं इसके बारे में बता दू कैसे देखे रिष्टार जनरल आफ जनगर्णा रिष्टार ज इसमें 4 देर्ग 11 बड़े और 60 लगू इसमें कितने थे 4 देर्ग थे लिख लिए यहां पर अगर देखा जाए तो 4 माइक्रो मेगा और माइक्रो इतना डिवाइड किया गया था अब अगला प्रशन आपके सामने निन्विखित में से कौन सा सही सुमलित महीं है ठीक है बताई जली से कौनेंट करके कौन सा युग में शुमलित नहीं है नागलबां सत्रज नदी सरदार सरवर पर रिजन नर्मदा नदी नागर जू शाकर गोदावरी हीरा कुन बाद महा नदी देखिए इसके सासत भात की भोगोल की एक 18 वीडियो की सीरीज है अगर आ अपने इलेनी भी दुर्गेश की नोट भी पढ़ लिए तो यहां पर प्रशन आपको ऐसा लग रहा होगी आपने इसको पहले ही पढ़ लिया है दिखें यहां पर क्या होगा नागलबात सत्रज नदी शही है किले फिर सरदार सरवर पर पर जून नर्मदा दी ये भी शही नागर्जु सागर गुदावरी नदी यही आपका गलत है क्यों क्योंकि नागर्जु सागर्जु है वो किष्णा नदी पर कहां पर है किष्णा नदी पर है गुदावरी नदी पर नहीं है ठीक है हिराकुनबाद महा नदी पर है इसलिए जो आपका गलत है वही आपका इ सबसे बड़े समय का सबसे बड़ा युगदान होता है इसलिए जब भी पढ़ाते हैं बिस्तित ब्याख्या करते हैं समय ज्यादा लग जाए चलेगा लेकिन सलेक्षन प्रभावी तनहों कभी यहां में शुमिलित करना है शागाओन के ब्रिच अधिकांस्तर आपको मद्यप अभरत में ज्यादा मिलते हैं सागों अगर देवदार की बात की जाए तो यह आपके जो हिमाले का पश्चमी छेत्र है अर्थात हिमाले का जो उच्च छेत्र है वह पश्चमी छेत्र ही आएगा वहां पर पाजाते जगभग यह पंद्रह सो से लेकर पचीस सो मीटर की अगला है शिनकोना तो जो शिनकोना है हिमालय के तरह्डे छेत्र में पाइजाती है एक प्रकार से सिनकोना भुमद्रेख की जंग विदारण वह थिकर फिक किघाल कुनयन होती है ये भी याद रखेगा कुनय इससे मलेरिया की दवा बनाए जाती है और ये अगर देखा जैब पूरे गलोब पर इसका अभित्रण भारत में तेहां हो गया ये उसकड़ बंदी छित्रों में पाई जाती है मतलब 10 दिगरी उत्तर 10 दिगरी दच्छुन क्योंकि यहां पर प्रदिन दो बजे से लेकर चावेता गनगोर वर्षा होती है इसलिए दुनिया की सबसे जादा जैबिवित्ता दुनिया की सबसे जादा बायो डैवर्सिटी यही पर मिलते हैं और जो जो हम भूमद रेखा से दुरूओं की तरफ बढ़ते हैं हमारी जो बायो डैवर्सिटी है वो घटती जाती है इसका बिप्रीद भी सता सत्य होगा जो जो हम धुरूओं की तरफ से भूमद रेखा की तरफ बढ़ते हैं डैवर्सिटी बढ़ती जाती है और भूमद रेखा पर शरवाधिक डैवर डाइवर्शिटी अर्थात जैविवित्ता पाई जाती है दुनिया में सबसे ज्यादा जैविवित्ता ब्राजिल में पाई जाती है भारत किस क्रम पे आता है कोमेंट करके जब आप जरूर दीजेगा भारत में सबसे ज्यादा जैविवित्ता केरल में पाई जाता है और भा अगला सवाल हुण्डु प्रपातनिर्मित हैं इंद्राउति नदीपर। क dusty सुवण्ड गखा सुवण्ड गगगँ अपिक्ति में से कोई ने नए तो याद रहे जो हंडु प्रपात है कि ये ये राचिके पास में है और ये लिवापे और देखा नदीपर है यह important है इसलिए मैंने आप बता दिए क्योंकि बहुत सारे से प्रश्णों होते हैं जो आपको परिच्छा में सीधे मिलते हैं अगला सवाल कथन देखे आजकल आपने भी हालहीं कोई परिच्छा दी होगी तो उत्तरप्रदिश में जो परिच्छा हो रही है आजकल कूट वाले सवाल पुछे जारे बहुत जादा बहुत आए में यहाँ भी पूछा है कि प्रिष्ट्री वायु चक्रवाद के केंदर के उपर अभ्यांतर कुंडित होती है हवा चक्रवाद के केंदरों पर और रोहित होती है यहाँ पर मैं दो प्रस्ट्रण सबसे पहले आपसे पूछना चाहूंगा याद रखिएगा दो लोग जैसे यह हमारा गलोब हो गया यह गलोब में जीरो डिगरी है जिसे क्वेटर लाइन के दे भूमद रेखा कहा जाता है इसके उत्तर को यह नार्थन हेमिश्पियर है और यह साउतन हेमिश्पियर है बने उत्तरी गुलार्द और दच्छनी पूछेगा कि उत्तरी गुलार्द में चक्रवाद की धर चलता है दच्छुडी गुलार्द में किदर चलता है और प्रति चक्रवाद क्या है और याद रहे दूसरी चक्रवाद से पूछा जाता है चक्रवाद की चच्छु क्या होती है तो जितने भी साथ इस वीडियो को लिए जो केंद्र में होता है इसे चक्रवात की चच्चु या चक्रवात की आँख कहा जाता है जितने भी साथी को वीडियो साफ नहीं दिखाई दे रहा है तीन दाड़ बिंदो पर क्लिक करकर वीडियो की क्वाल्टी बढ़ा लेजे और आपको ठीक है और आपको एकदम पूरी तरह से यजडी मिलेगा अच्छे सवाल आ रहा है इसे आप कोश्चन बहुत करते हैं देखिए जब जितना ज़्यादा आप पढ़ेंगे आपको उतना चीज़े ज़्यादा जान करी होगी और हर प्रश्ण में आपको प्रश्ण मिलेगा और प्रिष्टिक वाईब दर कि उपर अब्यानतर कुंडित होती इसका मतलब क्या है कि चक्रवाथ समानतर केंदृ निम्हों होते हैं यहन के चारों और संवाईदाब रेखाएं होती है कैंद से बाहर की और वायदाब बढ़ता जाता है फलत सोरुप जो परिदी होती है केंदर की और हमाइच चलने लगती मतलब ध्यान दिजएगा कि हमाइच कि तरफ चलना ही केंदर की तरफ यूपकि मैंने बताया न यह बाहर हाई प्रेसर होता है यह पी और अंदर यलपी होता है इस प्रकार प्रिष्टी वायो जो होती है चक्रवात की केंदर के उपर धिरे दिरे उपर इकतरा बढ़ती है जिससे हवा चक्रवात की केंदर में घूमने लगती है अभिसारित होती है और रोहित होती है इस प्रकार हमने देखा कि उत्री गुलार्द में चक्रवात घड़ी की सौई की बीपरीथ उत्री गुलार्द में घड़ी की सौई की बीपरीथ मन्य "'Ante Clockwise' Moyes' जबकні दछणी गुलार्द में महां घड़ीकी सौई कणूल चलती है मन् AAA चलती है रट लीजिएगा मेरे प्यारे सिचक साथी हो ध्यान से देखिएगा मेरी बात को समझेगा कि उत्तरी गुलार्दी में जो हवाय चलती है एंटी कलाकवाई चलती है चक्रवाद दच्छणी गुलार्दी में जो हवाय होती है वो कलाकवाई जोती है रट लीजेगा मेरे प्यारे साथियों इसे देश के निर्माता हो क्योंकि यहां से एक प्रस्ण परिक्षा में पूछा जाता है कुछ चक्रवातों के नाम पूछा जाता है वो अपको नोट्स में मैंने उपलब्द करा है एक बार जरूर देख लीजेगा लेकिन ये दोनों बाते याद रखिएगा ठीक है चलिए इसकी स्कीन सोट कर लें आप लोग जल्दी आपके लिए कुछ और क्लासे जा रहे हैं उसकी गोष्ण आपको कर दी गई होंगी और आप लोग सबी लोग टेलीग्राम जोएन कर लिजेगा भले वीडियो को मसेर करिए देखें परान सोची कितना गजब का सवाल है यह मत कहिएगा सरम को नहीं आरत कहां से गजब हो गया यह उससे मतलब नहीं रखता मतलब इस बात च रखता है कि आप कितना ज्यादा कॉंसेट को क्लियर करते हैं यह हैं ब्राजील और परागवे याद रखेगा ब्राजील और परागवे य एक संक पर्योजना है, दूसरी बात याद रखेगा, एक्वेडोर की राजधानी क्या है, कॉमेंट करके बताएगा, पीरू की राजधानी क्या है, यह बहुत बार परिक्छा में पूचा है, पीरू और ब्राजील की राजधानी एकदम आसान है, ब्राजील की राजधानी क् पर मिलता है इसलिए इस प्रश्न का उत्तर शी है मेरे प्यार से चक साथी हो इसे देश के निर्माता हो कोरल रीफ यह जिवास पट्टी प्रायक कहां पाई जाती है कोरल प्रकार का जीव है जो लगबग ढई इंचो तक मिलता है जैसे यह चूना खाते हैं चूने में रहते ह और यह जहां रहते हैं लगबग यह करोणों की संख्या में रहते हैं जी हां यह करोणों अरबों की संख्या में रहते हैं जैसे ध्यान रहे आप लोग को मदुमक्खी कभी अकेली रहती है का आप लोगों ने देखा है मदुमक्खी अकेली रहती हो जिस तरह जुन्डे मे रहती है, वह हजारों की संख्या में रहती है, वैसे कोरल जहां रहते हैं, वो लाखों की संख्या, करोनों की संख्या में रहते हैं, एक उपर ये पलते जाते हैं, पनपते जाते हैं, एक पीड़ी की उपर दूसरी पीड़ी जाती है, इस पकार हमने और आपने देखा, ये त मिलता है उसके साथ एक सर्थ है कि जो सागर होगा कोरल में कोरल को मुंगा कहा जाता है ठीक है याद रहे यह चिछले समुद्र में पाए जाते हैं कैसे चिछले समुद्र में पाए जाते हैं एक बात दूसरी बात आप लोग याद रखेगा और यह जहां पर यह पाए जाते ह यहां पर बहुताय मचलियां पाई जाती है, मचलियां किसलिए पाई जाती है, आए उसकी बातों को मैं समझाने का प्रयाश करता हूँ, जैसे आपने देखा होगा, यह गोंगा आप लोगों ने देखा है, यह गोंगे की तरह होती है, यह खोल के अंदर रहती है, ठीक है, औ अब ये प्रश्च उड़ता है छोटी मचलियां यहां कैसे आती है तो जो मादा मचलियां होती है अपने अंडो देने के लिए इसके बीच मैं कर अंडे देती है इसलिए कोरल के आसपास छोटी मचलिया मिलती है उनको खाने के लिए बड़ी मचलिया आती है इस प्रकार ओब पूरा कोरल पर ही बसा देश है केंसासी प्रदेश है और कौन सा ऐसा देश है जो पूरी तरह से कोरल पर बसा है दूसरा मेरा सवाल ये है कॉमेंट सेक्षन में जवाब जरूर दीजिएगा आप लोग जित्री लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं बहुत ज्यादा तो चौदक क्या होगा कि कोरल रिफ जुआसु पट्टी करक और मकर रेखा के मध में पाई जाती है इसलिए इस प्रश्ण का जो उत्तर होगा यह भी होगा जी हम मेरे प्यारे सिच्चक साथियों इस देश के निर्माता हूं हम चलते का और अगली प्रश्ण की तरफ दुनिय अगर आसान इससे बहतर गर कोई पढ़ा दे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा क्योंकि मेरा उद्देश्ट है आपका सेलेक्शन दिलाना और मैं हमेशा आपके सेलेक्शन के लिए पढ़ाता हूं रेड डाटा बुक का मतलब क्या होता है और थवा रेड लिस्ट से सम्मंदित संग्टन क्या है मैं चाहूंगा इस प्रश्ण का ही जबाब नहीं देना है बलकिन आपको यह बताना है किसका सम्मंद आई यू शी एन इसका हेड़क्वाटर का है कॉमेंट करके बताएगा इंट्रनेशन यूनियन कंजर्वेशन आफ नेशन नेचर इसका फु कोमेंट सेक्षन में जाइएगा कोमेंट करके जबाब दीजेगा यारी वीडियो को शेयर कर दीजिए काहें इससे बहतर अगर मैंने कहा अगर आपके अंतर आत्म यह कहती है नहीं वास्तों मैं बहतर पढ़ा रहा हूं तो लाइक करने के बाद अपने सभी साथी मित्रों क को बता के यह क्लास की टाइमिंग जिस दिन परिच्छाल से बाहर निकलेंगे से सरकारी शुचक परिच्छा पेपर देकर यकीन मानिए आपको जुरू भरुसा होगा कि आपने सही फैसला लिया था यह लगने द्रोगे सी क्लास को पढ़ा था कौन से ड्रग गिद्दों के समिष्ठ हरास के लिए उत्तर दाई है मैंने आपको इसको पढ़ा दिया है गिद्दों की आत में गुर्दे में समस्या रही है एक दर्द निर्वारक दवा जो पसू को दी जाती है और उसके वज़ा से पसू खाके जब मर जाते हैं उन पसू के मरवे पसू गिद्द को ख जाता है और फिर तीस दिन का अंदर उसकी मिलती हो जाती है ठीक है एक बात और आपको प्रश्ण पूछा था मैंने डोडो पक्षी का संबंद किस देश है और यह भी बिलुक्त हो रहा है लेकिन इसका एक कारण है यह फल खाता था वह फल जो पेड़ देता था वह किसका पक्षी है कोमेंट सेक्षन में कोमेंट करिएगा भारत में गिद्ध है लेकिन गिद्ध की भाती और किसका जीवन संकट में है और वह किस देश का है कॉमेंट जरू करिएगा सभी लोग जितने साथीज वीडियो को देख रहे हैं अगला वेटलांड इंटानेसलन नामक सरच्छन वेटलांड जिसे वेटलांड के में सीधे से मतलब है वेटलांड डेक कम मना जाता है आदर दिवस तो ये सीधा सीधा आपको पता होगा ये दो फरवरी को एक प्रश्ण आपका यहां से तयार हो गया थीक है कि लियर हो रहा है सबका की नहीं concept यहां तक concept clear है आगे देखते हैं इसके बारे में और ध्यान से देखना है और आपको बताना है यह राम सर्व से कहताच्छन करता जिसो दोरा बनाये गये अंता सरकारी संग्रहन है यह क्या है कि यह ज्ञान के विकास और संग्रहण के लिए तथा ब्याहवारिक अनुभों के बहतर नीतियों उपरेच्ण करने के लिए दिया गया ने विफित कुटका सही कथन क्या होगा ध्यान दीजेगा वट्लैंड इंटरनेशनल एक गैर सरकारी एक गैर ध्यान रहे एक गैर सरकार सहाथी एक गैर लाबकारी स्थ है वैशिक सुटकान आदर भूमी उसके संसाधनों को बनाया रखते पुनधा करने के लिए कारें करता है यह संगतन बिभिन अनुधनंधानों को उपयोग अनुधन के मदद भी करता है इसलिए इसका फ्रश्श्न का उत्तर क्या होगा बी केवल दो इसका सही है जी हाँ मेरे प्यारे से इच्टक साथी हो इस देश के निर्माता हो याद रखेगा अगला सवाल आपके सामें है global warming क्या है global warming का मतलग क्या है प्रिथिवी के वैस्विक तापकरम का बढ़ना Global Warming कहलाता है एक लाइन मगर इससे हम लोग जाने है What do you mean of Global Warming तो Global Warming क्या है इसका मतलब यह है कि प्रिथिवी का वैस्विक तापकरम का बढ़ना ही Global Warming कहलाता है तो जी हाँ आप लोग को इस प्रशने का जवाब देना है कि सारभवमिक संपर्ग से बहतार होगा क्या क्या होगा इसको भूमंडली तापका बढ़ना भी कहा जाता है देखें यहाँ पर सारभवमिक संपर्ग से बहतार होगा जी नहीं हिमनदी द्रवी रूत होने लगी है जब देखिए मैं इस एक एक करके समझा रहा हूँ देखिए सभी लोग यहाँ पर हमने देखा सभी के कमेंट पढ़ रहे हैं लेकिन जो प्रस्ण से समंधि सवाल के जबाब ही दे पाएंगे बाकी के बाहर के सवाल के जब आप नहीं देंगे हिमनदी मने जब बर्प गलेगी आठा समझेए जब पित्री का तापमान बढ़ेगा तो दुरूओं की बर्प पिगलेगी पिगलेगी की नहीं? सही बात समय से पूर आम और बावर आने लगेगी जब तापमान बढ़ने लगेगा पित्री की वैस्विक तापकरम बढ़ने लगेगी तो कहते हैं न? की फरवरी में ही दिखने लगता है मही जैसा महीना तो आम में बहुर भी आने लगेगे स्वास्त पर भी प्रभाव पड़ेगा इस प्रशन का उत्तर जो होगा बी होगा जितने साथी मित्रों ने इस प्रशन का उत्तर भी जबाब दिया है उन सभी के जबाब सही है इसके अत्रित भी बिकल्प दे सकता है लेकिन एक एवर गरिन टॉपिक है जो परिक्षा में पूछा जाता है ग्लोबल वर्मिंग ये परियावरण का सवाल है किलियर हो रहा है सबके कॉंसेप्ट किसी के मन में कोई डौड तो नहीं आ रहा है न बताई जितने लोग वीडियो को देख रहे हैं उतने लोगों ने वीडियो कभी तक लाइक तक नहीं किया है मतलब इस बास से तो असपस्ट होता है मेरे पढ़ाने में कहीं न कोई कमी है ठीक है चलिए अगला सवाल है आपके सामने निमनिखित में राजसभा की विशे में कौन सा सही है पहली बाद तो राजसभा समधान के अनुश्यत अस्ती के अंतर गताती है यह मैं लगाता है आपको पढ़ाते है रहा हूँ अनुश्यत अस्ती के अंतर गताता है एक सवाल को उत्तर तो आपको मिल गया अब अगले सवाल का जबाब दीजिए सभी लोग फटाफट कमेंट करिए बताइए फटाफट कमेंट करके सभी साथी अहां देखिए पहली बात इसे कभी भंग नहीं क्या देखता सही बात इसका कारेकाल पांच वर्स का होता है जी नहीं शावर्स का होता है परते एक दो वर्स बाद इसके एक तिये सदस्व कारेकाल समाप्त हो जाता है एक ते इस सदस्टों के कारेकाल समाप्त हो जाता है इसके सदस्ट की आई 25 वर्स से कम नहीं होने चीए जी नहीं 30 वर्स अब आप हमें बताईए कि इसमें से कितने लोग का जवाब सही था बताई से विलोग फटापर कमेंट करें भाईया जिसको किलियर नहीं देख रहा है कमेंट का जवाब वो सभी साथी दे दिया करें जो लगातार वीडियो को पढ़ रहा है ठीक है तो कि मैं जब आप दूँगा तो अनि लोगों को दिक्कत होगी यहाँ पर देखें तीन डाड़ विंडू है उस पर क्लिक करके वीडियो की क्वालिटी आप लोग बढ़ा लेंगे तो साफ और येश्डी आएगा यहाँ पर हमने देखा एक और तीन सही है इसका मतलए इस प्रश्ण का उत्तर क्या है सी सही है आजकाल ऐसे कूट वाले सवाल पूछे जाते है ठीक चलिए और चलते हैं अगले प्रश्ण की तरफ आसान सा प्रश्ण है अगला सवाल निम्खित कथनों पर विचार कीजिए कभिया मज़ेदार पश्ण है संसद निहर्ता निवारा अधिनियम 1969 के कई पदों को लाब का पद के आधार पर निहर्ता से छूट देता है उप्युक्त अधिनियम पाँच बार संसुदित किया गया था सब्द लाब का पद भाद के सम्धान में भली भाती परिभासित किया गया अब आपको श्रही कथन का बताना है देखिए संसद निवारा अनिव पदों को लाब के पद के आधार पर संसद के सदस्चों के लिए निरहर्ता से छूट परदान की है ठीक है अब यहां पर इसका मतलब यह सही है पांच बार संसुधित क्या जा सुका है देखिए पांच बार देखिए पहली बार 1993 में किया गया था 6 साल बार 1999 में किया गया था फिर एक साल के तुरंद बार 2000 में किया गया था फिर 2009 में किया गया था अभी 2003 में किया गया था वतलब ये भी आपका सही है लाब का पद भारत के समिधाने भली भाती परिभासी थे तो भारत के समिधान में लाब का पद सब्द को परिभासी नहीं किया गया है हलांकि इस सब्द को उलेक अंचेदों में अलग लग दिया गया है उसका उत्तर क्या होगा? उसका उत्तर ए सही है, वालो के राइट सही है. अगला सवाल आपके सामने हैं देखिए ये दोनों सवाल आपके लिए काफी महत्यपूर हैं पहला सवाल एकईस कौन सा एक प्रावधान भारतिय समिधान के अंतरगत संसत के सदस्चों के बिशेसा दिकारता था उन मुक्तियों को निरधायत करता है यहां पे चार पकार के अ तथा उनके सदस्चों और समिधियों के सक्तिया बिशेसा दिकार उन मुक्तियों को निरधारित करता है भारत में उचितम न्याले का उधाटन किस तिथी में हुआ था सुप्रीम कोट का उधाटन कब हुआ था एक बात जिस समय सुप्रीम कोट का उधाटन हुआ था उस सम परदान के लागू होने के दो दिन के बाद अच्छा पून लागू होने के बाद अर्थाथ 28 जनवरी और 950 को बने जितने साथी मित्रों ने इस प्रशन का उत्तर भी बताया है उनके जबाब पूरी तरह से सही हैं वर्तमान में कुल कितने नयाधी सुप्रीम कोट में हो सकत हैं इसका जबाब कोमेंट सेक्शन में दीजिएगा जितने लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं ठीक और इसके अलावा जो करेंड की सीरीज है करेंड की जो पीडियाफ है वह आपको टेलीग्राम पर उपलब्द है यह लगने बिदुर्गेस के अपली केसन पर उ देखिए यह भी मैंने पढ़ाया है अगर आपने इसी रीच को मारी पढ़ा होगा खासकर भारतिश अमिधान को वहां पर मैंने पढ़ाया बहुत अच्छे से सर्वोच नियालग लगभक 3 घंटे मैंने पढ़ाया है भारतिश नमिधान में तदर्थ नियादीशों की सब्सक्राइब करेंगे जित्तली वीडियो को लाइट देख रहे हैं देखिए यहां पर सर्वोच नियाले में ही तदर्थ नियादीशों की निउक्ति का प्राधान किया गया है और मतलब ऐसे नियादी जो रिटार्ड हो चुके हैं जो जो कमी होने पर उन्हें बुलाया जाता है इसे को मतदर्थ नियादीश के संग्या देते हैं चलिए अगला है आपके सामने साथ आपको दिख भी रहा होगा सवाल कहरा अंत्रिच यान प्रिथिवी पर उतरते समय कुछ छण के लिए भूई टेशन से रेडियो संपर खो देता है ठीक अगला कहरा है जब एक इसके चार और वायू आईनित हो जाती है अब यहां पर यह बताना है निम्हां फिक्क मेंसे कौन सा सही है कौन सा गलद है और किस प्रकार से सही है सभी साथे जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं जल्दे से कमेंट करें देखें यहां पर मैं आपको दोहरा रहा हू अंत्रच्यान की सतव पर तापमान बढ़ जाता है और चारोर जो यह होती है ईनित हो जाती है रेड्यो सिंगनल वाधिपकर भूल टेशन से अंतरच्यान के संपरप्रोहमित करती है इस प्रकास का कथन और कारण दोनों सही है इस प्रकाइस प्रस्ण का जो शही बिकल्ब होगा एवालों का स्राइट एंसर होगा किलियर कॉंसेट सबके किसी के मन में कोई डाउट कोई प्रस्ण हो तो पूछ सकता है निम्खित में से कौन सा शही सुमेलित नहीं है तीन है और एक नहीं है तो बताइए कॉमेंट करके कौन सा है सभी लोग फटाफट कॉमेंट करके बताइएगा जितने लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं सभी साथी देखें यहाँ पर जो प्रस्ण गला थे मैं बता दूँ आपको जैसे यह हमारा हो गया भारत माल लेते हैं यह हमारा भारत हो गया काम चलाओं यह हमारा भारत है इस भारत में देखें यहाँ पर यह हमारा है तमिलेंडू क्या है आपका यह तमिलेंडू यहाँ पर लगबग यह आपका आंदरपदेश है यह दोनों सिमाय जहाँ पर मिलती है यहां पर एक पुलिकड जील है कौन से जील है पुलिकड जील है इसी जील के ठीक सामने एक छोटा सा दूइप है जिसे हम स्री हरी कोटा दूइप कहते हैं क्या कहते हैं स्री हरी कोटा दूइप कहते हैं स्री हरी कोटा जो दूइप है ध्यान दिजेगा स्री हरी कोटा जो यहां पर यह कहां पर यह बंगलूरू में है इसलिए यह गलत हो गिए इसका लांचिंग पैड है इसलिए यहां का गलत है और इसके स्थापना पंद्रह अगस्त 1969 1979 को पूर प्रधान मंत्री इंद्रा गांधे ने किया था अंत्रिच अनुपरियोग के अंदाबाद सही राष्टी दूर समेदन के अंद्र हैदराबाद सही बिक्रम सारावाई अंत्रिच के तिर्वंतन पुरम यह सही है मतलब यहां पर जो गलत है कि इसलिए हरिकोटा में स्री हरिकोटा लांचिंग पैड है क्या सब को समझ में आ गया जितने लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं जितने भी सरकारी से इच्छा कि इस वीडियो को पढ़ रहे हैं बताइए मुझे भी समझ माना चाहिए कि मैं जो पढ़ा रहा हूं वह आपको समझ में आ आप पढ़ रहे हैं या नहीं यह भी ज्यादा माने रखता है अगला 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 पस्टन आपके सामने है साइवेरिया इस्तित है जल्दी से कॉमेंट करिए और जबाब दीजे कि वह यह साइवेरिया कहां है कि क्योंकि रेस के घोड़े हमेसा रेस में अच्छे लगते है खेत में नहीं और आप सब तो पहले से ही रेस के घोड़े हैं कि साइवेरिया किस महादीप में दुनिया का सबसे कम तापमान कहां पर है कॉमेंट करके जवाब दीजेगा दुनिया का सबसे कम तापमान हो सकता साइवेरिया में ही हो साइवेरिया में किस अस्थान पर य रसिया में है रसिया दो देश महादूप में फ़ला यूरोप और एशिया और रूस की राजधानी मास्को यूरोप में है और ज्यादा तर जो चित्र है वो एशिया महादूप में है और साइबिया भी एशिया महादूप में भी है क्लियर चली, रूस की राजधानी, अभी मैंने बताया, रूस का ज़्यादा तर जो छित्रफल है, वो कहाँ पर है, एसिया में, लेकिन इसकी जो राजधानी है, यह मासको, यह कहाँ पर है, यह यूरोप में है, यह यूरोप में है, और रूस कहाँ है, यह एसिया में है, यह काफी म से पूछ ले सवाल में सवाल पूछ सकते हैं बाकी चीज़ के लिए नहीं कि ऑक्सीजन की खोच की गई कि साइंस का सवाल है हम उमीद करता हूं जब आप लोग ने भी दे दिया होगा ऑक्सीजन की खोच किशने की थी जो से प्रिष्टले केमेंडिस द्वारा लावो जीयर द्वारा रदर फोड के द्वारा है को देखिए है जो सिर्फ पिश्टैली के द्वारा अक्सीजन की खोच की गई Bab 367 द्वान कि से डरना होताई जबńsk ठीर घ्रे द्यान से देखते हैं यहां पर मिलसे डरने को क्या क्याता है ने कर निक्रोफोबिया कहते हैं लिखनी जएगा हो सकता आपके काम आजाए निक्रोफोबिया मनि मित्त से डरना अल्टोफोबिया अल्टोफोबिया उचाई से डरना पाइरो फोबिया पाइरो फोबिया क्या होता है आगनी से डरना लिखना चाहे लिख लिजेगा पाइरो फोबिया पाइरो फोबिया किसे डरना आग से आग से डरना लेकिन यहाँ पर दिया है एक्रो फोबिया वायू या बंद अस्थान यह वायू से भी होता है वायू या बंदस्थान से डरना, इसलिए इसको वायू से भी डरना कहते हैं, याद रहे, वायू से या बंदस्थान, एक्रोफोबिया कहते हैं, दीए मैं चारो विकल्ब की ब्याख्या करने का पूर्ण प्रयास करता हूँ, वायू से भी होता है, बंदस्थान, दोनों इसका उत्तर सह अब विकल्ब में क्या वे माने रखता है धर्म की अध्यन को क्या कहा जाता है एपिस्टोल आमनी थियोलोजी फिलासपी डिवानोलोजी सभी साती फटा पर कॉमेंट करेंगे जितने भी सरकाली से इच्छक बनने की त्यारी कर रहे हैं इलनी भी दुर्गेश के निसुल क्ला ठीक किलियर अगला है अगला सवाल फिर यही आगया अपका धर्म के अध्यम क्या गते हैं वच्छब वही हो गया अनकोलाजी का दिन क्या जाता है पच्छीयों का कीटों का ग्लोबहर्मिंग का कर करोब का यहां से भी सवाल आपके परिक्षा में एक फिक्स एकदम आता है जो परिक्षा वाले हैं बताईए मेरे पैरे से चक साथियों इस देश के निर्माता हो प्योंकि अब की बार एक्सिट हमार ध्यांद दिगिएगा औकिनोलॉजी के अंतरगत, कैंसर, का अध्यन क्या जाता है, इसे हम कर्क रोक के नाम से भी जानते हैं इसे हम कर्क रोक के भी नाम से जानते हैं, रटि लीजीएगा, cancer, tumour, कर करोग कहते हैं, और in curogies कीटों का अध्यन किसके अंतर्गत करते हैं पक्षियों का अंदर किस अध्यन किसके अंतर्गत करते हैं सभी लोग फटाफट comment करके देएगये पसने का सही जबाब दीजेगा और जितने भी साथी इस वीडियो को देख रहा है वो फटाफटी वीडियो को शेयर कर देंगे और अपने सभी साथियों तक जुड़े रहेंगे आपके मन में कोई सवाल हो तो कॉमेंट सेक्षन ने जबाब दीजेगा और आपको जो करेंट की सीरीज है करेंट की पीडियफ आपको हाल ही में उपलब देकर आया है जितने लोगोंने प्राप्त कर लिया है वो लोग कमेंट सेक्षन में यस लिखेंगे जिनको अभी तक नहीं मिला वो यन लिखेंगे मैं आगे बताऊंगा सारे current की series आपको कहां पर मिल लाईगी और आपकी special series हम लेकर आ रहा है उसकी link आपको टेलिगराम पर उपलब्द हो गई होगी कौन सी greenhouse gas नहीं है तीन है और एक नहीं है यही आपको बताना है carbon dioxide यह CO2 यह greenhouse gas है methane CH4 इसे Mars gas कहते है सड़े गले पदार्थोज में धानी खेस से जब पसू जुगाली करते है तब यह gas निकलती है ठीक है nitrous oxide इसे laughing gas भी कहते है लेकिन hydrogen यह greenhouse gas नहीं है और जो गलत है वही आपका सही है यहाँ पर प्रश्ण पूछा है निम्लिकित में से कौन सा सही नहीं है ठीक है निम्लिकित में से कौन सा सही नहीं है जी हाँ मेरे प्यारे सिचक साथियो ozone gas जरा मेरा comment करके बताएगा ozone gas greenhouse gas है या नहीं जितने भी साथी लिड़ों को देख रहे हैं अगर आपको class बैता लगे share कर यह कम सकम 1000 लगों तक class को पहुचाना है यह आपकी जिम्मेदारी है देखिए अगला सवाल है सबसे कठोर पदार्थ को होता है यह इलनी बिद्रगेस की नोड़ों का अच्छा आड़ की बिज्ञान में है और उपर वाला तो परहवन का सवाल है बताइए सबसे कठोर पदार्थ किसे माना जाता है एकदम आजसान प्रस्टन है क्योंकि हीरा सबसे कठोर पदार्थ है और हीरा ग्रिफाइड का कारबन है हीरा क्या है ग्रिफाइड का कारबन है ग्रिफाइड का कारबन हीरा है एकदम आसान सवाल है ऑजोन भी ग्रीन हाउस गैस है किसी उम्र का पता लगाने के लिए Gerade किस समस्थानी का उप्योentes कर जाता है कारवन 14 ए कि 12पार कारवन 15 कारवन 18 ये लंग में है यह जहां पे पुरा तविक के के बारhe में जहार देख का सरोत पहला के लिए कारबन 40 का पुरियोग किया जाता है कि इस बिधी में जिवास्म या मृत जो पेड़ पौदे होता है प्राप्त कारबन के दो समस्थाने C612, C14 का अनुपाद ग्यात करके आयू का निर्धरन किया जाता है उम्र का पता लगाया जाता है रट लीजेगा मेरे प्यारे सिच्चक साथियों या सवाल आपके लिए बहुत बार आपके परिच्चा में पूछा जाता है अगला सवाल लाल हरी पत्ती लाल प्रकास में कैसी लगती है हरी पत्ती जो है वो लाल प्रकास में कैसी लगती है हरी लाल स्वेत काली यह बड़ा यह बहतरीन प्रस्ण है और लाइट का प्रस्ण है प्रकास का प्रस्ण है कच्छा नौ के फिजिक्स का सवाल है हरी पत्ती को लाल प्रकास में देखने पर यह काली नजर आती है, करिया नजर आती है, क्योंकि परावर्थित करने के लिए हरा रंग नहीं मिलता और राल रंग को असोसित कर लेती है, जिस कारण यह काला नजर आती है अच्छा कुछ लोग को लगता होगा यह answer question से पहले कैसा जाता है, उनका वीडियो पीछे चला होता है, वो लैक पे चला है, मतलब लैक कर जाता है, उनके नेटवर्क इसू जब होता है, तो वीडियो उनके में कुछ सेकेंड पहले दिखाई देता है, कुछ को कुछ सेकेंड बात दिखाई देता है तो उनको लगता होगा यह उत्तर पहले कैसे दे लेते हैं तो याद रखेगा कि जो यह ओनलाइन चला है यह कुछ सेकेंड के अंतराल पर होता है वो आपके इंटरनेट के वज़े से होता है महासागरी लहरे जल में किसकी उपस्थित के कारण प्रकात उसरजित करते हैं चारकन प्रकात उसरजक मचलियां फासफोरस कैलसियम बताई जल्दिय लिफटा पर कॉमेंट करके सभी साती देखे यहाँ पर इस प्रश्ण का उत्तर क्या होगा महासागरी लहरे जल में प्रकात और सर्जक मचलियां की उपस्थिती के कारण प्रकात और सर्जित करती है मतलब यहाँ पर इस प्रश्ण का ठीक है इस प्रश्ण का उत्तर क्या होगा बी सही और राइट उत्तर होगा चलते हैं एक और अगले प्रश्ण की तरफ किसका उपियोग अंधिरे में फोटोग्राप बिंबो के रूप में किया जाता है परावैगनी किरणे, आक्स किरणे, और रक्त किरणे, ध्वानी तरंगे बताईए मेरे प्यारे सिचक साथियो इस देश के निर्माताओं अब की बार एक सी ठमार क्योंकि जब तक तोड़ेंगे नहीं, तब तक छोड़ेंगे नहीं देखे और रक्त किरण का उपियोग अंधिरे में फोटोग्राफी कि जो बिम्बो के रूप में किया जाता है, और रक्त किरणो, रोगियों के सिकाई करने में इसका प्योग किया जाता है, इसकी खोज किसने किया था, हर सैल ने, किसने किया था, हर सैल ने, यह पूछा जा सकता है कि और रक्त किरणो की जो खोज है, वो किसने किया था, हर सै जल्ली लिए कॉमेंट करें बताईएगा सभी लोग टेलिग्राम जोईन कर लिए ने जित्ते वीडियो को देख रहे हैं या इलनी पर दुर्गेस का आप आप लोग ने श्टॉल कर लिया है प्ले स्टोर से किसका उप्यों गंधेरें अच्छे तो हो गया है तरंग की अवर् तका तरंग द्याद से कोई संबंद नहीं होता बताईए फड़ा पर कमेंट कर गये जी आरेलो थरपी में यूज होता है दीखें यहां पर सवाल का जो सही जवाब होगा अपने तरंग द्याद से प्रतिलोम शमानुपाती होती है सी वालों के जबाब सही है तरंग की आव अगला शवाल आपके सामने है किसका तरंग द्याद सरवादिक होगा कॉमेंट करके सबी लोग जबाब दीजेगा देखिए आप लोग बताईए सबी लोग जित्तेली वीडियो को देख रहे हैं मेरे द्वारा एक क्लास निशुल्क जुनपूर जर्पत किसी राजे हिंसे अपने बच्चे हुए समय में शेफ किसका तरंग द्याद शरवादिक है बैगनी नारंगी हरा लाल कॉमेंट सक्षन में कॉमेंट करके बताईए देखिए इस प्रिशने का उत्तर क्या होगा तरंग द्यादिक और होता है सबसे जादा तरंग द्याद लग में होता है और सबसे कम बैगनी में किलियर हो गया किसी के मनी में कोई डौर तो नहीं है ना श्रेथ प्रकास वन्रक्रम का भाग नहीं है श्वेट प्रकास वनकरम का भाग नहीं है आप जानते होंगे जब किसी प्रिज में से अगर कोई प्रकास गुजारी जाती है तो साथ कीड़ों में डिवाइड हो जाती है तो साथ में कौन सा होता है हपिनाला बैजानी तो यहाँ पर नीला होता है बैगनी होता है नारंगी ह होता है ठीक है पीला नरंगी लाल श्वेट भैगनी इंडिगो हरा यह सारे होते हैं लेकिन यहां पे जामुनी नहीं होता है इसलिए इस प्रिशने का उतर जो गलत है वही आपका श्रही है अगला सवाल पश्चमी घाट में सरवोच शिखर कौन सी है पश्चमी घाट में देखें परवत का नाम क्या है अगर परवत का नाम पूछा जाए तो अना अनाई मलाई है क्या है अनाई मलाई और यह आपको नोट्स अगर आपने पढ़ा होगा एलेनी भी दुरगेश की तो हाँ पर भी है और आपने इसकी वीडियो लेक्चर भी देखा है अच्छ एक सवाल है यहाँ पर सवाल का जवाब मैं आपको देखना चाहूंगा क्योंकि मैं आपके लिए कुछ स्पेशल क्लास लेकर आ रहा हूँ जो क्लास एक एक क्लास पाच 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 चाच गंटे की होगी तो कितने ऐसे साथी हैं मतलब एक भी से 6-7 गंटे में complete तो जितने साथी इस क्लास को चाहते हैं वो कमेंट करके यस लिखें वो वीडियो अब उन्हीं लोग के लिए होगी जो सिर्यस्ली होकर पढ़ते हैं जितने वीडियो को लोगों तो पहुचाते हैं तो जरा कॉमेंट सेक्शन जबाब दीजेगा ताकि मैं उनके लिए सुरू करूं क्लियर हुआ सब का जबाब अगला कच का रण कच के रण के बारें बता दे हम यहां पर थोड़ा सा ध्यान से करें हम लोग और आप लोग इसके बारें में देखें तो जैसे यह हो गया हमारा माना हमारा भारत है काम चेनल माना हमारे भारत हो गया ठीक है तो यह हिस्सा आप देख रहे हैं यहाँ पर अगर मैप में देखेंगे यहाँ पर आपको डाट डाट बिंदू दिखेगा यह दलदली छेत्र है इसे हिम कचकारन क्याते हैं क्या क्याते कचकारने दलदली छेत्र है पूरा कैसा छेत्र है परिश्चा की एक मैराथने क्लास हम लेखा रहाएं जाहारा है जहाएं पर एक विछ्षयको संपुर्ण समाप्त जैसे एक दीन इतिह चाहत संपुर्ण संपुर्ड संत्र, एक दिन Bye Starting समाप्त एक दिन आपका विज्ञान का में फिजिक्स एक दिन गूंइस्टरि बायलाजी ऐसे करके एक दिन में पूरा संपूल एक टॉपिक की शीरी लाना चाहा हैं लेकिन आप लोग जबाब देंगे साथ देंगे तब सभी लोग एअप बहतर सपोर्ट करेंगे तो साथ-स आठ गंटे क्लास कांटीनू पढ़ाएंगे मैं आपको कचका रण कैसा है यहां पर यह जानते रहेगा यह चारी यह दलदल है बल्ले उस प्रश्ण का ए जवाब सही है मैंने बताने दलदली छित्र है और जंगली गधा भारण कहां पर भालत में कॉमेंट करके बताईएगा जंगली गधा भारण किसका है नहीं सारे सब्जेट का नहीं जितना हमसे हो पाएगा ठीक है क्योंकि जो जीएद के सब्जेट होते होते हुए पूरा आपको पढ़ा दोंगा पर जीवी क्या है कॉमेंट सेक्सर में कॉमेंट करके बताईएगा जितने भी साधी वीडियो क को लाइक सेर करेंगे और संख्या जादा होगी उतना बहतर मैं लाओंगा साथ घंटे की क्लास होगी कांटीन्यू लगा था ओभी लाइब बताईए यहाँ पर उसी का प्लान चला है एक जीवी एक कोस्की जीव होते हैं यूकुरियोटिक कोस्काय होती है अस्तन पानियों अगला समाप्त हो चुकिए आपने अभी तक देखा नहीं है साथ संपूर है फिर भी मैं उसका मेराथा लेका रहाँगा अगला सवाल आपके सामने है वो सेरी जो परिक्षम सीधे सवाल पूछे आते हैं अगला सवाल आपके सामने है निमिख्यत में से कौन सा प्रति रोधी सल चीकिसा के प्रवर्तक है बहुत इंपोर्टन सवाल है परिक्षा में पूछा जाता है प्रिक्षा कोन है लुई पास्चर जोसेफ लिस्टर रोनाल्ड रास एडवर्ड जेनर चारो के बारे में आप रॉनाल्डो रास के बारे में एडवर्ड जेनर लेकिन इस प्रश्ट का जो उत्तर है वो जोसेप लिश्टर है लेकिन इस चारों भी कलब आपके परिच्छा के लिए काफी महत्पूर है सब दोग रटे लीजिएगा क्योंकि जब तक तोडेंगे नहीं तब तक छोडेंगे नहीं ॉपर पढ़ाया आजी कि मलेरिया के उपचार के लिए शिनकोना ब्रिच जाल किसकी सिनकोना ब्रिच की छाल मैंने आपसे पहले वादा किया था मैं जितनी टॉपिक आपको पढ़ाता हूँ वो परिच्छा में पूछा जाता है सिनकोना ब्रिच की छाल क्या है कुनायन है जिससे क्या बनती है मलेरिया की दवा बनाई जाती है मेरे प्यारे सिच्चक साथिओ, इस देश के निर्माता हो, याद रखिएगा, रट लीजियेगा, ये सारे परीक्षा वाले सवाल है, मलेरिया के जो प्लाइजयोडेम्यम पर जीवी दोधा होता है, इसका वहक मादा एना फ्लीज मक्षल होती है, याद रखिएगा चम्ता विकार है करकरोग रेबीज एट्स बड़ फ्लोग बताईए रोध चम्ता विकार है निमलिखित मेंशे कौन बताईए फटावट कमेंट करके अच्छा आज क्लास जल्दी खत्म होने वाले चली कोई बात नहीं बताईए फटावट कमेंट करके यहां पर एट्स होगा क्या होगा एट्स ए आई डी एस इसका फुल फार्म क्या होगा कमेंट करें बताईए एक इचाईवी का फुल फार्म क्या होगा कमेंट करें बताईएगा एक दिसंबर को एट्स दिवस की रूप में मनाया जाता है कि बसम्बर क्या मना जाता है तिन समद्सक्राइब कॉमेंट करें बताइए एक दिसमबर च दिवस्ट दो समर कॉन सा दिवस है आप बताई फटापट कमेंट करें ए यह यह भाज वह लोग फटापट कमेंट करकें तीन अच्छछी का फूल-फॉर्म एक प्रस्णा है रोग चमता विचार क्या होता बताईए देखे एट्स रोग विकार होता है रोग चमता मने इससे जो ग्रसित रोगी को रोग पतिरोदर चमता समाप्त हो जाती है रोग पतिरोदर चमता समाप्त हो जाती है याद रहे रोग पत्रोदर चमता समाप तो हो जाती है किस बीमारी में एट्स में ठीक है टी बनने लगता आगे हम लोग पढ़ाएंगे इसके बारे में अगला सवाद कुट्टे के काटने से नमिखित में से क्या होता प्लेक रेबीच रुबेला पोलियो कि निद्ट करें हैं एक डाउट कोस्चन अ रहा हैly मैं देख लेता हूं आप पर यहीं चैनल यह कभी कभारीं होगत ही तो लोग सीधे यार हम भी काफी दिन का पढ़े रहते हैं पढ़ाते कभी कभी हो जाती है आ प्र कि देखिए यह रेवीज नमाग रोग होता है कि मच्चरे काटनेस निम्रिखित में से क्या नहीं होता है भूत इंपॉर्टेंट सवाले बताये इस देखिए मलेरिया हो सकता है नि ये काटे ये कि यांद रहे कि जो मलेरिया मादा familiar मच्छ कि फिरिया क्योलेक्स मच्चड से होता है नेकिन आयए रूजय यह पर है फै सही है सेयन रूगड़ता हो OUT कि यह सीसी मखषी मढम मकिस होता है किसे होता है शी होता है इससे नीद बहुत आती है, यह कहां मिलते हैं, यह जो भुमत दरेखा में, उस सरकड़ बंदी 1 होते हैं, यहां पर ही मख्खी पाई जाती है, जब किसी इंसान को यह काट लेती है, तो हाँ पर नीद जो है, बहुत आयाती है, यह सैन रुगतमाने नीद आती है, बहुत नीद, इस से मलीरिया होती है, अरबो वाईरस मक्षड से होता है, यह पूछा जा सकता है अरबो, क्यूकिसमे फैल राय कहर इसका है, वाइरस मक्षड से होता है, यह बहुत नप्च्च्न है, भी के लिए, ठीक है, चलिए, सुरुवात में साथ आपने प्रष्ण नहीं देखें इसलि का भाग नहीं है देखिए नील आपको मिलेगा नारंगी मिलेगा बैग नी मिलेगा यह प्रस्टन के हिसाब से इसमें जामुनी नहीं है एक बार आप लोग देख लीजेगा जितने लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं कि अगला आपके सामने है कि साथ आपको दिख भी रहा होगा निम्हीं कित्में से क्या कोस्रिका में नहीं पाया जाता सभी लोग फटा फट कॉमेंट करेंगे और दिएगे प्रस्टन का जबाब देंगे जितने वीडियो को लाइब देख रहे हैं कि बताईए सभी लोग फटाबर कमेंट करेंगे बताईए दिखिए ओनलाइन क्लास नोट समद्द अगर कोई जानकाईज इस नंबर पर आप वाटसेप करके जानकारी ले सकते हैं आजे गेस्ट की रूप में मैं हाप पर आप लोगों को अपने बच्चेवे समय में से पढ़ा देता हूं यह मेरी द्वारा क्लास पुईता से निसुलक है देशित में राश्ठित में हैं कोई का में नहीं पाया जाता ध्यान रही सप्रस्दांद का उत्तर क्या होगा कोई कर सकंझ रजधानी मिलती है लाइजोसोम है गाल जीक पर लेकिन टेष्टु इस्टोरेंट नहीं है देखिए जालिका, मैट्रोकांडिया, प्लैस्टीड, जुद्रबादी मिलता है लेकिन टिस्टू इस्टोरेंट नहीं पाया जाता ये नर जनन हर्मून से जो मनुस के दृस्टन में मिलता है ठीक है और लाइज्जो सौम के बारे में एक लाइन बता दूख साथ आप लोग जानते होंगे लाइज्जो सौम को कोसका की आत्मघाती ठैली के नाम से जानते हैं सुसाइड बैक्स कहते हैं, समझ मैं सबको, अगला, मानो सरीर में अधिकांस तक क्या होता, दिखिश में इतिहाश, भोगोल, शमिधान, अर्तिव्योस्था, कम्प्यूटर, यूपी, श्वे, सेल, शामानिम बिज्यान में, फिजिक्स, कमेश्टरी, बायो, सभी का समावेश है, इस पचास पशनों की सिरीज में, यह आज का आखरी शवाल है, मानो सरी में सबसे ज़्यादा क्या होता है, जल लिली कमेंट करके बताईएगा, जी हाँ, सबसे ज़्यादा जल होता है, कितना प्रस्षत होता है, कमेंट करके बताईएगा, प्रोटीन लगभग 15% होता ह मानुश्यमादिकांस्ते लगवक 65% जल होता है जीवद्रब का अगर देखा जाए जीवद्रब्य का 75% जल का भाग होता है जल का भाग होता है प्रोटीन उर्जवत पादन सरीर के जो मसल है उसमें के लिए ज़्यादा उत्तर दाई होता है मसल्स के लिए यह आज की आखरी सवाल है डेली क्लास के लिए आप सभी लोग से मेरा निवेतन है आप लोग टेलिग्राम पर दुर्गे सर सरच करके e-learning दुर्गे से मेरा आप सभी से एक छोटा सा सवाल है कि मैं आप सभी के लिए एकल विषय की छो घंटे की मैराथन सिरिज लेकर आना चाहरा हूं एकल विषय जहां पर विस्तित ब्याख्या हम आपके सामने लाइब आकर करना चाहते हैं ताकि आप लोग भी देखें कि प्र कि देखेंगे जो बिक्तिकत स्वाल है मेरी भी चिटिकत नंबर में पूछ सकते हैं मैं अपना विक्तिकत नंबर आज आपको शहर कर दे रहा हूं कॉल मत करेगा कॉल करने से बचिए को यह मेरा अप भाईन इwnनल्सė 001 7777 इस पर आप बहुत जुरूर देगा तो टेक्स्ट मैसेज ये वाट्शब कर दीजेगा खाली समय मैं आपका रिप्लाई कर दूँगा आप लोग अपना बेस्टी देते रिएगा रेस के घोड़े हमेशा रेस मच्छे लगते हैं खेत में नहीं हर तरह के प्रिष्ण बैंकी सीरीज मेरे पास आपके लिए है और जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं युकि अब की बार एक सीट हमार रेस के घोड़े में सा रेस मच्छे लगते हैं खेत में नहीं बाकि सभी क्लास की नोट आपको टेलीग्राम पर है बस आप लोग इतना सपोर्ट करिएगा बीडियो को अपने ददद सात्यों को डेली सेर करिएगा उन्हें बताइगा डेली क्लास के बारे में क्लास कप से कप चलती है क्योंकि अग की बार आपको सेलेक्शन लेना है अपने परिवार का नाम रोशन करना है और एक एक करकर इन भरतियों में अपना पद रिजर्व करना है लेकिन कब जब आप महनत करेंगे तब कहने से मेरे नहीं होगा किवल कहने से नहीं आपकी महनत करने से होगा और आप मेहनत करने में कभी पीछे मत ठड़िएगा IP श्टॉल करिएगा वहाँ पे सब कुछ है करेंड की भी special class आपके लिए आ रही है मैं जल्दी आपको अपना best देने के लिए तयार हूँ क्योंकि आपका selection आपके परिवार आपके माबाग के लिए सबस्यादा महत्वपूर है तब तक के लिए बाए बाए जैहिंद जैभारत best of luck मेरे प्यारे साथियों उसकी सूचना आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी टेलीग्राम ब्लोग सभी श्टॉल कर लिजेगा और Facebook गर यूजर है इ लैनी बे दृरगेश का प्यज़ है मेरा भी प्यज़ है खुद का इस अशुप जैसौल है मेरा प्यज़ बिट्दिगत है और बाकी इलनी बे दृगेश का आफिस का प्यज़ है उसके माध्यम से भी सूचना आपको हो जाएगी थीक है बागी किसी सवाल के लिए अन सवाल के लिए Sunday Special Live आठाम हम आते हैं तब तक के लिए बाई-बाई करेंड की PDF प्लग दो उसकी भी Special Class देगे सब की Special Class हम आपके लिए तयार कर रहे हैं रात रात जग करो बेहनत करते हैं पढ़ना पढ़ता है सब चीजों को फिर आपके लिए तयार होता है हल्गा थोड़ी ने बाई-बाई जै हिंद जै भारत